हिंदुस्तान का सपना वर्ल्ड कप अपना इन एसोसिएशन प्रिंगल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा, अंकिता मिश्रा, मोनू चहल और अखिल मेरे साथ है। The stage is all yours यार।
यस यार, आज तो आज तो यार मतलब डांस का दिन बनता है यार,
यार करो करो जो मर्जी करो यार,
जीत गए
डांस तो बनता है
मतलब क्या बात है
यार, जीत गए,
यार।
यार, क्या
मजा आ गया यार,
करो यार।
जीत आई है यार, मतलब अखिल आज तो यार डांस बनता है यार।
मतलब क्या जीत है यार आज तो।
चिराग आप भी कीजिए
अरे
चिराग आप भी यार
प्लीज, क्या जीत है
यार देखो यार, मतलब
भंगड़ा भंगड़ा भंगड़ा,
ये, बिल्कुल बड़ी जीत है और सत्तर रनों से हराया है न्यूजीलैंड को।
ये बड़ी,
और ये मैच यार, मुझे एक लाइन याद आती
और बदला लिया है, बदला लिया है साल 2019 का।
बोलिए बोलिए,
भाई, वानखेड़े जीतकर टीम इंडिया मैच खेलेगी अगला, वानखेड़े
हाँ अगला
वाह वाह,
जीतकर टीम इंडिया मैच खेलेगी अगला, आज वर्ल्ड कप 2019 का पूरा हो गया बदला।
अगला
क्या बात, क्या बात, क्या बात है यार।
बदला, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, मजा आ गया,
यार देखिए क्या बात है यार, आप इंडिया को दीजिए बधाई और पूरे
क्या बात है मोनू,
Salute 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 salute
Hindustan को ये बधाई, क्योंकि ऐसी जीत
सैल्यूट है यार।
salute है यार, मतलब
और पूरी टीम इंडिया को यार आज इस इंडियन टीम ने, आज हिंदुस्तान ने, देखिए वो कहते हैं ना कि बैटिंग में आपके टॉप ऑर्डर ने एक के बाद एक बड़े बड़े हंड्रेड
विराट कोहली, rohit sharma, हर एक बैट्समैन, हर एक गेंदबाज को सलाम।
हाँ।
आए, हालांकि शुभमन गिल ने भी अस्सी बनाए, rohit sharma ने जो काउंटर अटैक किया सैंतालीस उन्होंने बनाए, एक प्लेटफॉर्म सेट हो गया था।
हम्म हम्म
उसके बाद अय्यर ने जिस गियर शिफ्ट किया उन्होंने बैटिंग की और साथ में आप ये बैटिंग देखिए तीन सौ सत्तानवे बनाए थे और तीन सौ अट्ठानवे के चक्कर में वो फिर शमी ने जो कहते हैं ना सेकंड स्पेल डाला, एक समय देखो किसी को लगा नहीं था, इस टीम ने फाइट बैक किया है।
हम्म हाँ। हम्म
न्यूजीलैंड की टीम इसीलिए जानी जाती है क्योंकि पैंतीस पर दो होने के बाद ये
बिल्कुल,
हम्म
टीम देखिए कहां तक पहुंची है, तीन सौ प्लस बना दी इस टीम ने। लेकिन at the end of the day Jeet India की हुई है और उसमें खास बात यह मेरे हाथ में गेंद, और गेंद से दो गेंदबाजों ने कमाल कर दिया, एक तो jasprit bumrah और साथ ही साथ मोहम्मद शमी को नहीं ना भूलें आप। धर्मशाला में पांच विकेट, आज छह विकेट। अखिल क्या कहोगे यार?
शानदार, मेरे पास शब्द नहीं है। सात विकेट मोनू, करेक्शन कीजिए,
जी सात
सात सात विकेट, सात
सात विकेट हैं।
सात, मैं माफी चाहूं क्योंकि एक मैंने लास्ट विकेट देखी नहीं थी, पहले जश्न मनाना स्टार्ट कर दिया था मैंने इसलिए।
विकेट। हाँ पहले ही डांस कर रहे थे मोनू।
सात सात विकेट धर्मशाला में, पांच विकेट वर्ल्ड कप में, बाईस विकेट।
बिल्कुल हम्म हम्म
यार रिकॉर्ड इतने हैं कि मैं थक जाऊंगा बताते बताते।
बिल्कुल हम्म
बताएंगे, सारे रिकॉर्ड्स बताएंगे, लेकिन वो कहते हैं ना कि हार तब होती है जब मान लिया जाता है और जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है।
हम्म
क्या
वाह
वाह क्या
और
क्या
बात है,
बात है।
ये टीम इंडिया ने ठाना हुआ
बात है,
ठाना है
है कि हिंदुस्तान का सपना वर्ल्ड
वर्ल्ड
वर्ल्ड कप अपना
कप अपना।
कप अपना
एक स्वर में पूरा हिंदुस्तान इस वक्त बोल रहा है। मैच की बात करें, मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में यह मुकाबला, टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। rohit sharma ने सैंतालीस बनाए, शुभमन गिल ने अस्सी बनाए, विराट कोहली और श्रेयस अय्यर के बल्ले से निकले शतक और यहां पर केएल राहुल ने भी खेली अच्छी पारी। और इसके बाद टीम इंडिया ने तीन सौ सत्तानवे बनाए, ये पहाड़ खड़ा किया। तीन सौ अट्ठानवे रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी न्यूजीलैंड की टीम हो गई ऑल आउट। और कितने रनों से हमने मुकाबला जीता?
सत्तर
सत्तर।
सत्तर रनों से, सत्तर
रनों से,
सत्तर रनों से हम ये मुकाबला जीत गए।
रनों से। हम्म
डेरिल मिचेल की उस पारी की तारीफ आपको करनी होगी, शायद आप दशकों दशकों तक इस पारी की सराहना करेंगे, लेकिन ये जीत नहीं दिला पाई और टीम इंडिया उन्नीस को खेलेगी अहमदाबाद में फाइनल।
बिल्कुल
अब फाइनल ऑस्ट्रेलिया के साथ होगा या साउथ अफ्रीका के साथ होगा ये हमें पता चलेगा कल। लेकिन इस वक्त पूरे देश में जश्न का माहौल है। जश्न कैसा हो रहा है पूरे देश में वो भी आपको दिखाएंगे। अलग अलग तस्वीरें अलग अलग शहरों से आएंगी। मुंबई भी आपको लेकर चलेंगे, मुंबई में जो स्टेडियम के बाहर किस तरीके का माहौल है वो भी आपको बताएंगे।
हम्म।
लेकिन आज तारीफ टीम इंडिया की एक बार फिर से, क्योंकि दस मुकाबले लगातार इस वर्ल्ड कप में टीम इंडिया ने जीत लिए।
बिल्कुल जीत लिए। और अंकिता, एक समय मुझे ऐसा लगा था कहीं मैच चला तो नहीं गया, वो कहते हैं जान हल्क में आ गई थी। आप ये देखिए 35 पे दो होने के बाद 220 पे दो थे, बत्तीस दशमलव दो ओवर तक न्यूजीलैंड इस मैच पर हावी था, क्योंकि एक तरफ विलियमसन और एक तरफ डेली मिचल, दोनों ने आउटस्टैंडिंग बैटिंग की इस मैदान पर यार। मतलब जिस तरीके की बैटिंग की थी वहां से तो मोमेंटम न्यूजीलैंड के साथ था, लेकिन फिर शमी नाम का एक तूफान आना बाकी था। उन्होंने पहले तो विलियमसन को आउट किया, फ्लिक शॉट मारा और अच्छा कैच पकड़ा सूर्य कुमार यादव ने वहां मिड विकेट पर, और अगली गेंद वो इन स्विंग गेंद, टॉम लैथम फिर आउट। ये देखिए ये कमाल है। वो जो दो विकेट थे, आई थिंक टर्निंग पॉइंट वही है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल वही ओवर टर्निंग पॉइंट रहा मैच का भी। और जिस तरीके से गेंदबाजी कर रहे थे, शुरुआत के दो विकेट्स उन्होंने चटकाए, फिर आकर दो विकेट्स उन्होंने चटकाए और पूरे मैच का रुख ही पलट दिया।
हम्म
इस मैच में हीरोज बहुत सारे हैं, सब पर एक एक करके बात करेंगे, लेकिन जो विराट कोहली की बात सबसे पहले मैं करना चाहूंगा।
जी
यहां पर पचासवां शतक, सबसे पहले तालियां बजा दीजिए यार, मतलब तालियां जितनी बजाएं उतनी
यार विराट के लिए था
बिल्कुल उतनी कम है।
कम है यार। सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को उन्होंने पीछे छोड़ दिया है। सबसे पहले हाँ सचिन सामने, सबसे पहले स्टैट्स वाले गुरुजी हमारे अखिल जी, आइए मैदान में आइए, स्टैट्स बताइए।
सचिन भी सामने थे,
<laughs> नहीं, रिकॉर्ड्स तो बहुत सारे हैं,
ये जश्न, ये जश्न की तस्वीरें आप देख रहे हैं, सीधे तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं देश में किस तरीके का माहौल है और खुशी से झूम रहे हैं वहां पर फैंस।
और जश्न का माहौल
तिरंगा आपको हाथ में नजर आ रहा है, इंडिया इंडिया के नारे आपको वहां पर जरूर नजर आ रहे हैं और पूरे देश में इस वक्त जश्न का माहौल है।
बिल्कुल। और ये देखिए तस्वीरें आप खुद बयां कर रही है क्योंकि टीम इंडिया सेमीफाइनल में जिस तरीके से ये धांसू
हम्म
पहुंची है।
एंट्री मारकर अब फाइनल में पहुंची है, लेकिन ये जीत का जश्न बनता है यार।
हम्म बिल्कुल बनता है, क्योंकि यार मतलब 10 के दसों मुकाबले जीते और आ, क्योंकि यार देखिए 2019 वाला मैच हमारे थे तो कहीं ना कहीं वो आ, हार का जो हम कहते हैं ना फ्लैशबैक, कसक जो थी वो मन में थी कि भाई न्यूजीलैंड के सामने टीम है और आ, मतलब तारीफ करनी होगी मिचेल और विलियमसन की जिन्होंने पारी को बनाया और वहां पर तोड़ने के लिए आया शमी।
हम्म वो कसक थी ना, वो कसक। हम्म
शमी ने सात विकेट लिए और वो करके दिखाया जो कि टीम इंडिया को एक वक्त चाहिए था कि भाई दो विकेट आपने कहा पैंतीस पे दो हो गए थे, उसके बाद उनकी पार्टनरशिप बिल्ड हुई और लेकिन मजा आ गया यार। अब तो भैया ट्रॉफी अपने घर ही आएगी।
लेकिन अंकिता आप ये देखिए, हम्म
बत्तीस से छत्तीस ओवर का जो मजा था ना, वो मैच का
वो अलग ही था।
वो तो
सबसे दिलचस्प मजा
नहीं, इस
यार देखिए,
था।
वर्ल्ड कप का सबसे रोमांचक मुकाबला यही था,
बिल्कुल यार, मतलब
क्या बात है,
ये कहना गलत नहीं होगा।
बिल्कुल
बिल्कुल।
मोनू मोनू आप बता रहे कि दो सौ बानवे इस पिच पे चेजिंग सबसे ज्यादा रहा है।
नहीं, मतलब 292 चेज किया था सेकंड इनिंग में, इससे ज्यादा कभी हुआ नहीं था चेज। हमें इतना तो पता था कि इंडिया जीत जाएगा, लेकिन इस तरीके से जीतेगा, मतलब एक बार मैच फंस गया था। और आपने शमी की बात की यार, वो शमी जो प्लेइंग इलेवन में था, नहीं था इंडिया के, जो आप स्टार्टिंग के मैचेस देखोगे,
हम्म
बिल्कुल।
लेकिन वो तो शुक्र कई बार कहते हैं ब्लेसिंग इन डिस्गाइज।
वो हार्दिक पांड्या गए, फिर शमी वापस आए और शमी ना अब हाईएस्ट विकेट टेकर हो गए इस वर्ल्ड कप में। देखिए बिल्कुल।
बिल्कुल, highest wicket taker Shami, highest run scorer Virat Kohli, एक वर्ल्ड कप एडिशन में 700 से
तो ये हम्म जी
सात सौ ग्यारह।
ज्यादा रन, सबसे बड़ा रिकॉर्ड विराट कोहली ने अपने नाम दर्ज कर लिया है।
हम्म।
आज वो पारी आई 117 रन की 113 गेंदों में, और ये खिलाड़ी ऐसा लगता है ना यार किसी भी दिन आएगा, उठेगा, मुंह धोकर आएगा, तब भी शतक बना देगा, ऐसा लगता है
हम्म
वो इनके लिए आम बात है, उठना, सोना, खाना, आके चौके छक्के लगाना, शतक बनाना, ये विराट कोहली की डिक्शनरी में है, आम बात है और हमारे लिए भी, भी आम हो चुका है।
आजकल। आम बात है, वो आम बात है।
लेकिन मज़ा आता है, हर मैच में कोहली शतक मारता है, लेकिन सेलिब्रेशन, हमारी तालियां, हमारा जश्न हर बार एक नया होता है,
हम्म,
बिल्कुल
मज़ा आता है।
हर बार मजा आता है, हर बार मजा आता है।
उनका सेलिब्रेशन भी हर बार नया ही होता है, मतलब जितनी बार वो शतक लगाते हैं उनका सेलिब्रेशन अलग होता है। लेकिन आज मतलब अपने आइडियल के सामने स्टैंड्स पे वो खड़े थे और उन्होंने भी उनको सेलिब्रेट किया और ट्विटर पे ट्वीट भी किया कि भाई मतलब ये पारी देख के, और बहुत सारी जो पुरानी फ्लैशबैक चीज़ें थी उनको भी उन्होंने जिक्र
हम्म
हम्म
किया उस ट्वीट पे। आ, तो मतलब यार सचिन का रिकॉर्ड तोड़ना, एक महान बल्लेबाज, भगवान कहे
हम्म,
और ये देखिए डांस देखिए आप लोगों का वहां,
जाते हैं वो।
डांस तो बनता है, आज के दिन भी अगर डांस नहीं करेंगे तो फिर कब करेंगे यार, ये तो मतलब
बिल्कुल यार, इंडिया फाइनल में पहुंच चुका है और बिना किसी मैच को हारे आ,
बिल्कुल
चक दे इंडिया हो जाए। अंकिता,
बिल्कुल चक दे इंडिया हो जाए। और जिस तरीके से टीम इंडिया प्रदर्शन कर रही है तो जश्न जश्न चक दे हो
मैं आपको कह रहा हूं हो जाए, दे
हो चक
चक दे
चक दे इंडिया, क्या
दे इंडिया।
इंडिया,
बात है,
बिल्कुल।
चक दे हो चक दे इंडिया।
क्या बात है, शानदार ये पल और शानदार खूबसूरत तस्वीरें।
लेकिन आज तो आज तो दिल जो है वो जश्न जश्न बोल रहा है, क्योंकि जश्न का माहौल है और दिल में भी वो जश्न देखने को मिल रहा है। विराट की पारी, शुभमन गिल की पारी और श्रेयस अय्यर जिस फॉर्म में नजर आए, क्योंकि कई सारे सवाल उन पर उठ रहे थे कि नंबर चार पर उनका बल्ला चल नहीं रहा है, लेकिन आज कमाल की इनिंग खेली और ऐसी इनिंग हम नंबर चार के लिए काफी टाइम से देखने को
हम्म,
और अंकिता सवाल उठे थे कि यार इनको शॉर्ट ऑफ लाइन की दिक्कत होती है, आज तो हुई नहीं, आज तो आठ छक्के मारे हैं, चार चौके थे उस
तरस गए थे।
नहीं, जब जब से
पारी में
मतलब यार आज तो
जब जब से इस
यार, आज तो उन्होंने
उन्होंने कमाल कर दिया।
बंदे ने अपनी दाढ़ी हटाई है ना, वो लग रहा है कि सारी बुरी चीजें हट गई हैं।
हम्म बिल्कुल हाँ लेकिन
हाँ, सारी बुरी चीजें हट गई, बिल्कुल वो रन आ नहीं रहे थे।
ये क्लीन शेव होके खेल रहे हैं और लगातार चार फिफ्टी प्लस
हम्म
लेकिन लेकिन जडेजा की तारीफ करनी
स्कोर,
हम्म तारीफ यार
पड़ेगी, वो कैच, अगर शायद वो कैच छूटता तो कैच बिल्कुल।
दो कैच, दो कैच बाउंड्री लाइन पे।
बिल्कुल। अच्छा, एक और चीज है, आ, जैसे हम रन आउट याद करते थे महेंद्र सिंह धोनी का, वो तो अब हम नहीं याद करेंगे, वो तो भूल जाइए आप, खत्म हो गया, वो सारे बदले पूरे हो चुके
हम्म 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 जी
चलिए बदले पूरे हो गए बिल्कुल।
हैं। लेकिन न्यूजीलैंड क्या 2027 वर्ल्ड कप में इस मैच से ऐसा कुछ पल अगर आप निकालना चाहें कि यार यू न्यूजीलैंड ये याद रखेगा, यार ये ना होता तो शायद हम मैच जीत जाते, क्या वो
पारी
उन्नीस उन्नीस के उन्नीस हम जब भी याद करते हैं बोलते हैं कि धोनी रन आउट होने चाहिए थे, बोल्ट का वो स्पेल नहीं आना चाहिए था।
सूर्य कुमार यादव का कैच था?
बोल्ट आज 2027 में न्यूजीलैंड यही याद करेगा कि क्या हो
आज शायद शमी को याद करेंगे,
शमी का <laughs> बोल्ट को क्या हो गया था?
गया था बोल्ट को यार।
trent boult को क्या हो गया था, शमी को क्या हो गया था।
शमी का स्पेल नहीं आना चाहिए।
शमी का स्पेल वो तो न्यूजीलैंड कभी नहीं भूलेगा।
और वो सूर्य कुमार यादव का कैच, केन विलियमसन शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे, क्योंकि एक बार हमने बल्लेबाजी अच्छी कर दी, वहां पर उन्होंने गेंदबाजी अच्छी कर दी थी 2019 में, लेकिन उसके बाद मैच में कोई वापसी कर पा रहा था तो वो महेंद्र सिंह धोनी, रविंद्र जडेजा थे।
अच्छी कर दी।
आज वो केन विलियमसन और डेरिल मिचेल थे। ये सूर्य कुमार यादव का कैच वो पक्का याद रखने वाले हैं।
एक संयोग मैं बताऊं, सचिन तेंदुलकर ने आज के दिन ही अपना आखिरी मैच खेला था
जी बताइए। बिल्कुल
जी,
नहीं, आज के दिन डेब्यू किया
पंद्रह नवंबर
डेब्यू किया था शायद
था, सोलह को आखिरी मैच खेला था,
सोलह को आखिरी खेला था।
सोलह का।
सचिन तेंदुलकर ने आखिरी सोलह को खेला था और विराट ने आज डेब्यू किया था और डेब्यू के दिन आज विराट ने हम्म
आज डेब्यू किया था। हाँ, सोलह को खेला था, आज डेब्यू किया था। जी, हमने बात की थी इस पे, आ, बोला भी था कि सचिन के दिन पर उन्होंने इतना आप डेब्यू किया था 1989 में,
हम्म हम्म
हम्म
आज उन्हीं के घर पे उन्हीं के सामने पचासवां शतक मारा, उनका रिकॉर्ड तोड़ा।
हम्म हम्म
इससे बड़ा मुकाम कोहली के लिए और सचिन के लिए क्या हो सकता है?
बिल्कुल, क्या हो सकता है। लेकिन देखिए, अंकिता ने विराट का नाम लिया, अखिल ने शुभमन गिल का नाम लिया, लेकिन मेरे अंदर से आई है कि यार अय्यर ने बैटिंग की, शमी ने वो गेंदबाजी की, लेकिन आपको कौन लगता है?
रोहित पे भी कुछ बात करना चाहिए, रोहित पे भी बात करनी चाहिए।
हमारे कुछ फैंस, बिल्कुल रोहित पे भी, रोहित ने 47 बनाए थे 29 बॉल्स में, उन्होंने बिल्कुल कैप्टनसी बहुत अच्छी किया है।
देखिए 47 नहीं, और जिस तरीके से टीम को लीड किया, स्टार्ट बहुत अच्छा दिया, वो बहुत अच्छी बात है कि प्रेशर में भी आप टीम को कैसे हैंडल करते हैं।
लेकिन अंकिता बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन जो इस वक्त हमें देख रहे हैं आप, प्लीज आप भी बताइए, और आपको क्या लगता है इस टीम इंडिया की इस जीत का सबसे बड़ा हीरो कौन है? क्या शमी लगता है या विराट लगता है? क्योंकि विराट ने भी 117 रनों की पारी खेली और आज 50वां शतक बनाया, या फिर आपको अय्यर लगता है? तो एक एक करके मैं पहले तो अखिल से पूछूंगा, अखिल आज का हीरो कौन है? अगर एक आप, Shami,
शमी,
No doubt Shami.
Ankita, Shami,
Definitely Shami.
क्योंकि अय्यर जो काम कर चुके थे ना वो हो चुका था, वो इतिहास बन चुका था।
हम्म बिल्कुल, हम्म हम्म
इंडिया को मैच जिताया है मोहम्मद शमी अहमद ने।
बिल्कुल शमी अहमद ने, और 22 विकेट लेना इस वर्ल्ड कप में, और दो मैच तो खेले नहीं, अगर आप सोचिए दो और खेलते तो कितने होते। और देखिए कुलदीप यादव के स्टैट्स हम आपको दिखा रहे हैं, छप्पन रन और एक विकेट लिया इन्होंने, और वो भी आखिरी ओवर में मिला था। हमें लगा था कि यार क्या आज विकेट लेस जाएंगे, लेकिन विकेट ले गए। और ये के राहुल 39 बनाए 20 बॉल्स में, लास्ट में आकर जो कैमियो इनिंग थी इस इनिंग ने, बिल्कुल मिड इनिंग के के राहुल, हाँ, और मिचेल सेंटनर आप देखिए 10 ओवर की गेंदबाजी की इक्यावन रन दिए, लेकिन दो विकेट लेकिन उतना इफेक्टिव नहीं रहे।
और आपने बोला भी था आज मिड इनिंग के टाइम पे, टॉस के टाइम पे।
और लेकिन फिर भी rachin ravindra आज चले नहीं इनका बल्ला। चिराग।
बिल्कुल आज इनका बल्ला नहीं चला और ये अच्छी चीज़ थी कि इनका बल्ला आज नहीं।